Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने और को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है आपसे कौन माफ़ी मांगना चाहता है या आपकी तरफ वापस कौन आना चाहता है, किनको अपने किए हुए गलत व्यवहार पर guilt हो रहा है। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी condition के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं कौन आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, किनको अपने किए हुए गलत व्यवहार पर guilt है। ये एक timeless reading है गाइस, तो आप जब भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। Page of Pentacles, Page of Swords, okay, Four of Wands, the Hangman, Two of Cups, Five of Wands, Knight of Swords, the Sun, Three of Wands, okay, King, uh, King of Pentacles, okay जी। तो डेफिनेटली गाइस कोई तो इंसान है आपकी लाइफ में जो चाहते हैं आपसे आकर माफ़ी मांगना। अब इनके माफ़ी मांगने के पीछे का रीज़न क्या है हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे, और यहाँ उनकी पर्सनैलिटी को लेकर और उनके व्यवहार और व्यक्तित्व को लेकर काफ़ी सारी बातें ऐसी आ जाएंगी, डिटेल्स आ जाएंगी जिनसे आप समझ पाओगे कि ये कौन इंसान है जो आपकी तरफ आना चाहते हैं या आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, जिनको अपने, जिनको guilt हो रहा है, है ना जी। पहली बात तो ये कि ये वो इंसान है जिन्होंने आपसे बहुत लड़ाई झगड़े किए हैं इन दिनों में, या हो सकते हैं कुछ महीनों में बहुत ज़्यादा झगड़े किए हैं आपसे। इनका कठोर व-, व्यवहार जो है ना ये आपको देखने को मिला होगा। हो सकता है कि पहले ये आपके साथ ऐसा कठोर व्यवहार नहीं करते थे या बुरा बर्ताव नहीं करते थे, या इन्होंने जो अभी व्यवहार आपके सामने किया है ना, ऐसा व्यवहार इन्होंने पहले आपके साथ कभी नहीं किया। एक बुरी तरीके की नेगेटिविटी जो है ना आपको इनके व्यवहार में देखने को मिली, आपको ऐसा फील करवा दिया या आपको ऐसा फील होने लगा कि ये वो इंसान नहीं है जो पहले हुआ करते थे। मतलब आपको बिलीव नहीं हो रहा उनके व्यवहार पर कि वो ऐसा व्यवहार कर सकते हैं क्या।
उनमें इतना ज़्यादा बदलाव कैसे आ गया। कहीं ना कहीं आपको थोड़ा ये भी डाउट होता है कि हो सकता है कि किसी ने इन पर कोई जादू टोना तो नहीं कर दिया, या ऐसा क्या किया है, या कोई ऐसे क्या नेगेटिविटी इन पर आ गई है। मतलब उनकी बॉडी वही नज़र आ रही है लेकिन उनका व्यवहार आपको बिल्कुल बदला हुआ नज़र आ रहा है गाइस। और ये वाकई में है, जो उनका व्यवहार दिखता था, दिखता नहीं था ना, वो व्यवहार आपके सामने उभर कर आया है जो आपको हैरान कर रहा है। आप कोशिशें बहुत कर रहे हो कि मतलब एक चिंता बहुत है आपको। चिंता दो तरीके से है, एक तो ये कि कहीं ये तो नहीं कि इन पर कुछ गलत प्रभाव हो रखा है या कुछ नकारात्मकता है तो इनको हेल्प की ज़रूरत तो नहीं है। कहीं ना कहीं देखो ऐसे इनका बुरे व्यवहार के पीछे भी आपकी मंशा क्या है, रिश्तों को सुधारने की, है ना। और दूसरा ये कि इनकी हेल्प करने की कि कहीं ये प्रॉब्लम में तो नहीं है, कहीं कोई नेगेटिविटी या कोई बुरी चीज़ का प्रभाव तो इन पर नहीं पड़ा हुआ है जो इनमें ऐसा व्यवहार आ रहा है। क्योंकि जितना मुझे समझ में आता है ना गाइस यहाँ पर कि ये इंसान के बारे में काफ़ी सारी परतें हैं। अब मैं एक एक बात जो है ना थोड़ी डीप बातें आ रही है, मैं समझाने की कोशिश करूँगी इनके व्यवहार में। ये कभी बहुत ज़्यादा धार्मिक हो जाते हैं, कभी बहुत ज़्यादा धर्म से ऊपर की बातें करने लगते हैं, है ना। मतलब इनका ठहराव एक बात पर नहीं है गाइस। ये नहीं कह सकते कि ये अच्छे इंसान नहीं है, इनमें मानवता नहीं है, इंसानियत नहीं है। इनमें इंसानियत भी देखने को आपको मिलेगी, ठीक है। लेकिन थोड़ी आदतें इनकी सही नहीं है गाइस, जो क्या करती है कि इनके इतना अच्छा, मतलब ये कर्मास भी मैं कह रही हूँ ना कि बहुत अच्छे करते हैं। कभी-कभी इन्होंने कभी भी अच्छे काम किए होंगे ना तो वो भी बहुत अच्छे लेवल पर किए होंगे, बुरे लेवल पर नहीं किए या फिर कम नहीं किए हैं। या अगर ये साथ निभाने को भी आए ना तो बहुत अच्छे से साथ भी निभाते हैं। लेकिन एक जिद इनकी ऐसी आ जाती है, एक ईगो इनका ऐसा आड़ा आ जाता है कि वो सारी चीज़ों पर कहते हैं ना निन्यानवे परसेंट चीज़ें अच्छी करने के बाद में एक बुरी चीज़ इनकी व्यवहार में ऐसी है जो सब पर पानी गिराती है। मतलब अच्छे इंसान है लेकिन एक इनकी बुराई जो है ना इनकी अच्छाई पर भारी पड़ जाती है, वो सारी इनकी मेहनत को पानी में गिराती है। इनके साथ ये है गाइस, कुछ जगह पर इनके, इन पर सच कहूँ ना, इन पर प्रभाव संगत का बहुत जल्दी पड़ जाता है। एक्चुअल में ये अपनी लाइफ में ऊंचाई पाना चाहते हैं। हकीकत क्या है कि ये अपनी लाइफ में थोड़ी ऊंचाई पाना चाहते हैं, हम्म, थोड़ा स्टेबल होना चाहते हैं। शायद हो सकता है कि कभी कुछ कमियां इन्होंने अपनी लाइफ में देखी है, तो उन कमियों का प्रभाव ऐसा है, मतलब इनके दिमाग में एक बात अटक गई है, स्टक वाली आई है ना सिचुएशन, द हैंगमैन वाली बात, कि लाइफ में बहुत सारा अचीव करना है। अब बहुत सारा अचीव करने के लिए मेहनत करनी होती है। इन पर मैं एक बात कहना चाहूँगी कि काम का बर्डन बहुत रहता है गाइस, बहुत रहता है, मानसिक तनाव इनको बहुत रहता है। अभी चाहे इन्होंने आपको कितना भी मानसिक तनाव दिया होगा, ये भी खाली नहीं है कि इनको मानसिक तनाव नहीं मिला है। ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, गुस्सा बहुत भरा हुआ है इनमें, बहुत भरा हुआ है। और इनकी एक आदत बहुत बुरी है कि इनको किसी भी इंसान पर गुस्सा आता है ना, वो इतनी नफ़रत वाले लेवल पर उतरता है कि वो ये नहीं देखते कि सामने कौन बंदा है, मेरा अपना है, पराया है, कौन है। ये एक कमी इनमें है गाइस। यहाँ पर सच कहूँ कि ऐसी सिचुएशन जब इनके साथ होती है ना, तो इनको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है कि इनकी कोई जाकर मदद करे। एक थोड़ा टाइम इनकी लाइफ में ऐसा आता है कुछ समय बाद में, जहाँ इनकी सिचुएशन ऐसी होती है जहाँ ये स्पेस नहीं देते कि कोई इनकी हेल्प कर पाए। इतना कहते हैं ना कि सारे दरवाजे बंद कर लेने, खिड़की तक को खुला नहीं छोड़ते कि कोई जाकर इनकी मदद करे। हम्म बट ये क्या है, चीज़ें बार बार हो रही है, बार बार हो रही है। अभी मैं खुद कह दूँ इनकी लाइफ में एक तो इनको काम का बर्डन बहुत ज़्यादा है, हम्म दूसरा इनका मिसयूज़ भी बहुत ज़्यादा होता है, तीसरा ये लड़ाई झगड़े बहुत देख रहे हैं अपनी लाइफ में अभी। हो सकता है शायद आपको इनके बारे में इतनी जानकारी नहीं है, जानकारी जुटाने की कोशिश करना, इनके बारे में ये चीज़ें खुलकर सामने आएगी आपके। हम्म पैसों का लॉस हो रहा है इनको, हो सकता है कि आपको बताया नहीं होगा, लेकिन पैसों का लॉस इनको बहुत हो रहा है। अपॉर्चुनिटी इनके पास से होकर गुजर रही है लेकिन इनको नहीं मिल रही है, वो तकलीफ ये देख रहे हैं। एक जिद है ना इनकी, जो ये प्यारा सा शायद आपका रिश्ता है या जिस किसी भी रिश्ते में, ये ज़रूरी नहीं है लव रिलेशनशिप का, है ना जी। ये माँ बेटे का रिश्ता हो सकता है, पति पत्नी का हो सकता है, है ना, दोस्त हो सकते हैं आपके, पिता हो सकते हैं, भाई हो सकते हैं, बच्चे हो सकते हैं, है ना, भाई बहनों का भी हो सकता है जी, है ना, कि किनो-, किसी ने आपके साथ ऐसा व्यवहार किया है, अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर, जो कभी आपने शायद सपने में भी नहीं सोचा होगा। और मैं एक बात बताऊं मैं कि शायद इन्होंने जब ये व्यवहार आपके साथ करना स्टार्ट किया है ना, स्पेशली मैं आपको ये कह दूं कि शायद पिछले साल 2021 में इनका ये व्यवहार एग्जैक्ट जो मैंने बताया है ना अभी, कि थोड़ा अपशब्द भी बोल देना, थोड़ा गलत बोलना, बहुत ज़्यादा इन्होंने किया होगा, या अपमानजनक शब्द बहुत बोले होंगे आपको।
ऐसा व्यवहार आपको पहले नहीं देखने को मिला होगा, ये एक साल के भीतर भीतर में आपको देखने को मिला है, कुछ महीनों में आपको देखने को मिला होगा। हम्म? इनके बारे में मैं आपको एक बात कहना चाहूँगी कि कभी आपका इनके साथ रिलेशनशिप जो था ना, रिश्ता जो था ना, वो बहुत प्यारा था। मतलब ये बहुत हो सकता है कि बच्चों की तरह आपका ख्याल रखते थे, आपका ध्यान रखते थे, या आपकी जो भी इच्छा की इच्छा के बारे में होता था ना, उसे एक ही बार में पूरा करना, सुकून से आपकी बातों को सुनना, बहुत कुछ अच्छी चीज़ें इन्होंने आपके लिए की भी है गाइस, इसको हम नकार भी नहीं सकते, है ना, ये आपको भी पता है। और मैं अभी आपको एक बात कहना चाहूँगी गाइस कि अभी सिचुएशन कैसी भी है, इन्होंने आपके साथ कैसा भी व्यवहार किया है, इन्होंने जो आपके लिए अच्छा किया ना, वो भी कभी मत भूलना, है ना। देखो अभी की सिचुएशन कैसी है कि अभी इन्होंने बहुत बुरा व्यवहार किया आपके साथ, मुझे पता है, मुझे पता है, क्योंकि इनकी हालत एकदम कह सकती हूँ कि क्लियर पता चल रही है। बहुतों के मामलों में ऐसे होंगे जिन्होंने बच्चों ने अपने पेरेंट्स के साथ बहुत बुरा व्यवहार किया है और ऐसा बुरा व्यवहार किया है जो सच में मतलब एक कहते हैं ना, नहीं करना चाहिए, वो एक बाउंड्री के पार होता है। कुछ मर्यादाएं होती है ना जिनको बच्चे बच्चों को पार नहीं करना चाहिए, वो पाप के भागी बनते हैं। तो शायद इन्होंने वो मर्यादा को लांघा है, एक पाप कर्म कहलाता है ना, शायद उन्होंने इन्होंने अपनी लाइफ में एक ऐड कर लिया है। बट ये चीज़ इनके साथ एक संगति की वजह से हुई है गाइस। ज़्यादातर मामलों में मैं कह सकती हूँ कि इनको कोई संगति ऐसी मिली है जिसको जिसने क्या करा, इनके व्यवहार को पूरी तरीके से बदल दिया है। शायद जब ये आपके साथ ऐसा व्यवहार करने लगे ना, उससे पहले सप्ताह दस दिन पहले तक इनका व्यवहार ऐसा नहीं रहा होगा, लेकिन किसी की संगति का इन पर इतना प्रभाव पड़ गया। ये अपनी लाइफ में जल्दी जल्दी अचीव करना चाहते हैं और जल्दी जल्दी अचीव करने के चक्कर में क्या है कि इनके साथ ये बहुत बड़ी गलती हो गई है गाइस। गलती नहीं, बहुत बड़ी गलती हो गई है। जहाँ इनको मतलब मैं समझ नहीं पा रही हूँ गाइस कि इनका बच्चों वाला दिमाग है, इनकी बुद्धि, इनकी समझ काम नहीं दे, देती है, क्या करती है। मतलब जिनके पास बैठेंगे ना उनका व्यवहार इन पर हावी हो जाता है, वो वैसा वैसा व्यवहार करने लगता है। अगर अच्छे के पास बैठेंगे ना तो अच्छा व्यवहार भी उठा कर लेकर आएंगे, वैसा करने की भी कोशिश करेंगे, लेकिन उसका प्रभाव थोड़ा कम पड़ता है। वास्तविकता यही है। लेकिन वहीं किसी बुरे इंसान के पास बैठते हैं ना तो एक ही बार में ये पूरा के पूरा कहते हैं ना, वो स्पॉन्ज जो है ना वो पूरा एब्जॉर्ब कर लेता है बात। और अभी बुरी संगत में है ये, इनको संगत अच्छी नहीं मिल रही है। इनका मन भी कहता है गलत संगति में जा रहे हो, लेकिन एक ज़िद इनके आड़े आ रही है गाइस, जिद इनके आड़े आई और इन्होंने उसके चलते कहते हैं ना, दो चीज़ें दो चीज़ें इनके सामने थी, ऑप्शन दो थे कि आप किनको चुनोगे, अच्छाई को चुनोगे या बुराई को चुनोगे। लेकिन इन्होंने शायद इनका स्वार्थ आड़े आया या इनकी ज़िद आड़े आई कि इन्होंने बुरी चीज़ का चयन किया गाइस, और बुरी संगति को चुना ना, तो उसका प्रभाव ये हुआ कि इन्होंने जो इतने अच्छे प्यारे रिश्ते थे ना, उनके साथ एक गहरा डिस्टेंस मेंटेन कर लिया। अब इनके हाल क्या है कि जो रियल में इनके प्रति लॉयल या ईमानदार लोग रहे हैं ना, वो ट्रस्ट नहीं कर पा रहे इन पर, और शायद होगा भी नहीं गाइस, है ना। तो कहीं ना कहीं कहते हैं ना, इनकी सिचुएशन कैसी है, इनकी सिचुएशन ऐसी है कि इन्होंने अच्छा भी किया लेकिन बुरा इतना कर दिया कि इनका अच्छा जो है ना वो दब गया, उस पर इनकी बुराई हावी पड़ गई गाइस। कहीं ना कहीं इनका मन थोड़ा बहुत करता है, जैसे एक गुस्से का एक समय होता है गाइस कि एक टाइम बाद में वो गुस्सा धीरे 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 करके कम होने लगता है, है ना। पानी में जब पत्थर फेंका जाता है ना, ठीक है, तो उस समय आप उसमें छवि नहीं देख सकते, या पानी जब उबाल मार रहा होता है ना, तब आप उसमें छवि नहीं देख सकते, वो संभव ही नहीं है। जब वो शीतल हो जाए, ठंडा हो जाए, उसके बाद में ही आप उसमें अपना चेहरा देख सकते हो, है ना। तो इनको आपको समझने में इस बार कह सकते हैं कि हर बार तो कुछ महीनों में या कुछ समय में आपके और इनके बीच में जो गलतफहमी थी ना, वो गलतफहमी हट जाती थी, लेकिन इस बार का दौर कुछ ऐसा है कि शायद बहुतों महीने हो गए हैं, ये बात खिंचती चली जा रही है और इस बात का सुलझान नहीं हो रहा है, है ना। और अभी की सिचुएशन ऐसी है कि अपने होकर भी पराए नज़र आ रहे हैं, यही चीज़ें हैं ना, बात भी नहीं हो रही है, मनमुटाव बहुत भयंकर तरीके के हैं, संगति का प्रभाव बहुत बुरा है गाइस। यहाँ पर न केवल एक इंसान की बात कर सकते हैं, कुछ लोगों ने मिलकर इनके दिमाग को ना बिल्कुल बिल्कुल अजीब कर रखा है, बिल्कुल अजीब कर रखा है, इनकी हेल्थ भी ठीक नहीं है। ये अब सिचुएशन क्या है कि धीरे धीरे इनको चीज़ें जो है ना समझ में आने लग रही है। जैसा कह रही हूँ ना कि गुस्से का प्रभाव थोड़ा कम हो रहा है, और जैसे जैसे गुस्से का प्रभाव कम होता जा रहा है ना, वैसे वैसे पुरानी जो चीज़ें थी ना वो इनके दिमाग में उछाल मार रही है, वो इनके दिमाग में उठ उठ कर आ रही है, और इनकी नींदें नींदें चौंक कर, मतलब नींद से चौंक कर उठ रहे हैं कि अरे ये क्या है ना। यहाँ पर मैं एक बात बता दूँ कि अगर आपके दिमाग में है ना कि किसी ने तंत्र मंत्र करके, जादू टोना करके इनके दिमाग का हाल ऐसा किया है, वो चीज़ नहीं है जी यहाँ पर, है ना, वो चीज़ नहीं है। सबसे बड़ी बात इन पर संगत का प्रभाव है, यहाँ पर क्लियर समझ में आ रहा है। काफ़ी सारे लोगों ने मिलकर किया है इनके दिमाग के हाल ऐसा। हम्म, इनकी पर्सनालिटी में काफ़ी चीज़ें अच्छी है, काफ़ी चीज़ें आपको इनसे सीखने को मिली होगी। हम्म, बट इनके संकेत जो है ना गाइस इनके कि भाई ये इस तरीके का व्यवहार आपके साथ करने लगे ना, उससे पहले आपको संकेत मिले इसके बारे में। संकेत कैसे मिले? शायद हो सकता है कि इनके बारे में कोई बुरा सपना आपको आया है। मुझे इतना पता चल रहा है गाइस यहाँ पर डेफिनेटली कि आपको इनके बारे में कोई बहुत बुरा सपना आया है, या उससे पहले जब ये सिचुएशन क्रिएट होने लगी ना आपकी लाइफ में, उससे पहले इन्होंने अपने बारे में गुस्से में कुछ बहुत बुरे वर्ड्स काम में लिए हैं, बहुत गलत बोला है, जहाँ पर आप बहुत डर गए थे कि ये इतना बुरा अपनी लाइफ के बारे में कैसे बोल सकते हैं। मतलब इनका गुस्से का लेवल तो बढ़ने लगा था जब भी ये सिचुएशन क्रिएट हुई ना आपके और इनके बीच में, उससे पहले इनके गुस्से का लेवल बहुत बढ़ने लगा था, बहुत बढ़ने लगा था। बात तरीके से नहीं करना, गुस्से में बात करना, हर किसी से झगड़ा करना, खाना कम खाना, ये सब चीज़ें इन्होंने की है। मतलब थोड़ा बहुत कह सकते हैं इमोशनली ब्लैकमेल करना, वो वाली चीज़ें भी इन्होंने की है। हम्म? मतलब कहीं ना कहीं इन पर एक बात कहूँगी मैं कि लापरवाही का ठप्पा जो है ना इन पर लगा रहता है कि ये लापरवाह बहुत है। बाकायदा गाय से पहले लापरवाह थे, लेकिन एक समय में इन्होंने अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी को भी संभालने की कोशिश की है ना। लेकिन फिर भी देखो, कह रही हूँ ना, मिक्स चीज़ें आ रही हैं इनके व्यवहार को लेकर कि कह नहीं सकते कि ये बुरे इंसान है, अच्छे इंसान हैं। अच्छे इंसान थे, लेकिन अच्छे इंसान का कहता ना प्रभाव कम रह गया इनकी बुराई के आगे। बुराई का कहता ना पलड़ा भारी है यहाँ पर शब्दों का। अब आपको भी डर लगता है कि इनसे बात करें, कहीं ये ना हो कि ये बोलने में थोड़ा गलत मर्यादा से लांग कर बात करें, तो आपको भी थोड़ा एक संकोच होता है इनसे बात करने का कि थोड़े से डिस्टेंस में ही रहे तो अच्छा है। लेकिन साथ में आप ये भी चाहते हो कि इनको इनकी गलती का एहसास होना चाहिए, ये कम से कम इनको guilt होना चाहिए ताकि ये दोबारा ऐसा व्यवहार ना करें, है ना। थोड़ा सा इनको शोविंग ऑफ की आदत है गाइस। हम्म, और सुविधाएं इनको बहुत पसंद है। मतलब एक होता है ना कि बच्चों में कि मेरे पास ये भी खिलौना होना चाहिए, वो भी खिलौना होना चाहिए, ठीक है। थोड़ा सा बचपना इनमें कह सकते हैं गाइस कि है, और वो बचपना जो है ना ये बहुत सारी चीज़ों को बिगाड़ चुका है।
यही हुआ ना। मतलब कितनी भी एज हो सकती है इनकी, तीस के हो सकते हैं, पैंतीस के हो सकते हैं, चालीस के हो सकते हैं, कितनी भी एज हो सकती है इनकी, लेकिन फिर भी एक इनका जो बचपना वाला व्यवहार था या इनकी बुद्धि जो है ना उतनी मतलब समझ है इनमें, लेकिन अपनी इज्जत आती है ना फिर भी समझना नहीं चाहते गाइस। जैसा मैंने बताया ना कि एक गुस्सा जब इनमें आ जाता है ना तब ये नहीं देखते सामने कौन है, अच्छा इंसान है या बुरा इंसान है, या मेरा है या पराया है। फिर ये एक ही बार में मतलब कहते हैं ना उसको इस तरीके का उसके साथ व्यवहार करना कि उसको बता देना कि मैं जब चाहूँ आपके साथ जैसा व्यवहार कर सकता हूँ। ये थोड़ा सा इनका कंट्रोल करने का व्यवहार भी है, है ना, कंट्रोल करने का व्यवहार भी है। जब प्यार पर उतर आए ना तो खूब प्यार करते हैं, और जब ये गुस्से पर उतर आए ना तो फिर पूछो ही मत, इनसे बात करने की सिचुएशन नहीं रहती। बहुत झगड़ा करते हैं, बहुत लड़ाई करते हैं, गलत शब्द काम में लेते हैं, बहुत बुरा। और इस बार का तो आपको भी पता है कि बहुत बुरा व्यवहार किया है इन्होंने। अभी इनके साथ ऐसा है कि इनके पाँव में या तो कोई प्रॉब्लम हो रखी है या इनका अभी कुछ महीनों में एक्सीडेंट हुआ है गाइस। इनके सर की हालत बिल्कुल अच्छी नहीं है, इनके सर में कोई प्रॉब्लम हो रखी है या इनको पैरों में चोट लगी हुई है। अभी हेल्थ इनकी अच्छी नहीं है, पैसों का लॉस भी इनको हुआ है, इनको अपॉर्चुनिटी आते आते पास से होकर गुजर गुजर जा रही है। लोग अगर ये वर्क प्लेस पर है तो इनको वहाँ पर भी गलत शब्द सुनने को मिल रहे हैं। स्टार्टिंग में शायद बहुत लोग हितैषी बता रहे थे इनको कि सब इनके अपने हैं, ठीक है, लेकिन अब इनको धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि लोग बस इनका मिसयूज़ कर रहे थे। अपना कौन है ये वास्तविकता में अब इनको महसूस होने लगा है कि पहले मतलब किस तरीके की इनको रेस्पेक्ट मिलती थी, किस तरीके का अनकंडीशनल लव मिलता था, लेकिन इन्होंने अपनी गलती के चलते उस अनकंडीशनल लव को ठुकराया, उस प्यार को ठुकराया, उस मान सम्मान को ठुकराया। चाहे ये छोटे हैं ना तब भी इनको अब आभास हो रहा है गाइस कि इनको कितनी रेस्पेक्ट मिल रही थी, ये छोटे थे तब भी। और अब इन्होंने जब आपके साथ गलत किया तो इनको फिर से कहते हैं ना कर्मा लौटता है, इनको वही चीज़ें सुनने को मिल रही है, वापस इनके साथ बुरा बिहेवियर हो रहा है, इनके काम बन नहीं रहे हैं, इनको हेल्प की ज़रूरत है। ये अभी बीमार है, अभी इनकी हालत ठीक नहीं है, इनकी तबीयत ठीक नहीं है। और एक चीज़ मैं कहना चाहूँगी कि ये हाजिर जवाब बहुत है गाइस, इन्हें कोई कुछ भी कहेगा ना ये तुरंत जवाब दे देते हैं। इनकी पर्सनैलिटी के बारे में बताऊं, और ये ज़्यादा मोटे नहीं हैं, ज़्यादा पतले मतलब मोटे नहीं हैं, पतले ही हैं, है ना। हाजिर जवाब बहुत है।
और इनके हाथ जो है ना, चाहे ये लेडी भी है तो इनके हाथ एकदम जैसे कहते हैं ना बहुत मेहनत की हुई होते हैं ना, तो उनके हाथ से पता चल जाता है, थोड़े कठोर टाइप हाथ है इनके, वैसा है कुछ। इनको फूलों का शौक बहुत ज़्यादा है, या इनके फूलों की शॉप हो सकती है, दुकान हो सकती है, है ना। मनमौजी बहुत ज़्यादा है, लेज़ी है, थोड़े थोड़े लेज़ी है शायद। इनको काम करना ज़्यादा, मतलब मेहनत देखो अपने आप इन पर आती है, ठीक है, लेकिन इनको भी यूँ है कि ज़्यादा काम करना पसंद नहीं है। मेहनत अपने आप आती है इन पर, काम का बर्डन रहता है, ये खुद नहीं करना चाहते लेकिन फिर भी काम का बर्डन रहता है इन पर। अरे कहते हैं ना, अपनी इच्छा के विरुद्ध ये काम भी करते हैं गाइस, और करना भी पड़ रहा है अभी, अभी करना भी पड़ रहा है। इनर वॉइस, इनकी अंतरात्मा है ना, है ना, ये इनको कचोट रही है अब कि क्या सही क्या गलत था, इनको पहचानना चाहिए था या गलत लोगों की बातों में नहीं आना चाहिए था। अपना कौन है ये इनको पता था, लेकिन फिर भी जानकर भी इन्होंने गलती करी। मतलब जैसे बताना कि इनका दिल जानता था, मतलब इतने सालों तक कोई इंसान साथ में रहे और व्यवहार ना जाने के पॉसिबल कैसे हो सकता गाइस, है ना। तो कहीं ना कहीं इनको पता था, लेकिन फिर भी एक ज़िद, एक गुस्सा इनसे गलत कदम उठवा गया और जो इनके लिए बहुत बड़ा सबब बन चुका है। अब कहीं ना कहीं इनके अंदर guilt भी है, ये आपसे आकर माफ़ी मांगना चाहते हैं और कोशिश करेंगे गाइस, ये ये हंड्रेड परसेंट है, कोशिश करेंगे आपको हर तरीके से मनाने की कोशिश करेंगे, हर तरीके से आपसे माफ़ी मांगने की कोशिश करेंगे। और बहुत जल्द, बहुत जल्द आप भी इंतज़ार में हो कि इनको guilt हो जाए। हम्म? और कहीं ना कहीं आप प्रे करने से भी डरते हो कि इन्होंने जैसा गलत व्यवहार किया ना वैसा इनके कर्मों का फल इनको मिलना चाहिए, क्योंकि आपके अपने हैं और कहीं ना कहीं दिल के थोड़े करीब है अभी भी। अभी भी कहते हैं ना कि एक डोर जो है ना वो जुड़ी हुई है, है ना। रिसेप्टिविटी, इनको गार्डन में घूमना बहुत पसंद है या फिर पैदल घूमना इनको बहुत ज़्यादा पसंद है। लवर्स, मैंने कहा ना प्यार ये कभी एक समय में मतलब लगाव जो था ना वो बहुत गहरा था आपका इनके साथ, और ये किसी को बर्दाश्त नहीं हुआ गाइस, ये किसी को बर्दाश्त नहीं हुआ। कोई मौके की तलाश में था, ये देखो मौके की तलाश में था कोई कि एक मौका मिल जाए और फिर वो देखो अपनी कलाकारी क्या दिखाए, उन्होंने कलाकारी दिखाई गाइस, मतलब मौके का फ़ायदा उठाया। देखो एक कोई डबल पर्सनैलिटी का इंसान है, कोई तीसरे ही इंसान ने ये सब करने की कोशिश की है, मतलब ये गुस्से में थे, मतलब कहीं ना कहीं इनके व्यवहार के बारे में किसी और को भी पता था। हम्म, और उन्होंने सोचा कि कोई मौका ऐसा मिल जाए जब मतलब इस गलतफहमी को और ज़्यादा, कहता ना, और ज़्यादा गहरा कर दिया जाए, तो एक अच्छा मौका उनको मिला और उन्होंने इस गलतफहमी को और गहरा कर दिया। बहुत हंसते हंसते मुस्कुराते मुस्कुराते कि आपका भला कर रहे हैं, या आपने सोचा कि मैं इनसे हेल्प ले लूँ, ये मेरी कुछ मदद कर देंगे। मदद उन्होंने ऐसे की गाइस, और गलत करके और बिगाड़ा करके, ऐसा बिगाड़ा करने की कोशिश की है जो शायद सुधरे ना। बुरे इंसान है जी ये, बोलने में बड़े कटु है। ये तीसरे इंसान की बात कर रही हूँ मैं, है ना। ये परिवार के भी हो सकते हैं गाइस, कभी-कभी ऐसे लोग फैमिली में भी मिलते हैं, कभी-कभी बाहर के लोग भी होते हैं ना, तो ये कोई भी हो सकते हैं। लेकिन ये जो भी इंसान है ना, इनकी पर्सनैलिटी के बारे में भी मैं बताऊं कि ये कड़वे शब्द बहुत ज़्यादा बोलते हैं, ऐसी चुभती हुई बातें करते हैं कि दूसरी बार इंसान इनको ऐसा कुछ कहे ही ना या इनसे बात करे ही ना, है ना। या फिर अगर ये, ये काम में थोड़ा बहुत ज़्यादा आलसी है, मैं आपको बता दूं, काम को, काम करने में बहुत आलसीपन रखते हैं। और इनके बारे में मैं एक और बात बताऊं कि अ, अगर आप इनको कोई काम कह दोगे ना कि ये काम करना है, तो उस काम को इतने बुरे तरीके से करेंगे, उसे इतना बिगाड़ेंगे कि आपका, आपने इनको पाँच मिनट का वो काम दिया होगा, लेकिन उसके बदले में आपको एक घंटे की मेहनत करनी पड़ जाए। उस काम के पीछे की जो भी अव्यवस्था इन्होंने कर रखी होती है ना, उसे वापस ठीक करने में आपको एक घंटा लग जाए। तो ये इस तरीके का दिमाग चलाते हैं। ये मैं तीसरे इंसान की बात कर रही हूँ, ये वो इंसान है और इन्होंने, इनकी वजह से आपके लाइफ में ये चीज़ क्रिएट हुई है गाइस। कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हिस्सेदार या प्रॉब्लम क्रिएटर कहते हैं ना, वो ये इंसान है। देखो आई ना कोई चीज़ें खुलकर सामने, कि चीज़ें खुलकर सामने आएगी, क्या खुलकर सामने आएगी, पीछे का रीज़न क्या है, रीज़न ये लोग हैं देखो। और कहीं ना कहीं आपका दिल जानता था इनके बारे में, आप इनको भी बहुत अच्छे से जानते हो, जिन्होंने भड़काया है ना, जिन्होंने मौके का फ़ायदा उठाया ना, उनके बारे में भी आप जानते हो, है ना। ब्रेक थ्रू आ रहा है आपकी लाइफ में, देखो इन्होंने इनकी वजह से कला कलेश झेले हैं आप, आपने। ब्रेक थ्रू आ, ब्रेक थ्रू आ रहा है आपकी लाइफ में। आकर देखो माफ़ी मांगेंगे ये आपसे, ये डेफिनेटली है गाइस, डेफिनेटली है। guilt हो रहा है इनको, क्योंकि अधूरापन लग रहा है। मतलब कुछ भी कह लो गाइस कि फैमिली के बिना इंसान इंसान रहता ही नहीं है। हम्म, थोड़े टाइम के लिए उनको लगेगा कि मुझे फ्रीडम मिल गई है, मैं आज़ाद हूँ, मैं अपनी लाइफ में बहुत खुश हूँ, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं, कोई नाराज़ हो तो हो जाए, किसी से रिश्ता ना रहे तो ना रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क पड़ता है गाइस, फ़र्क पड़ता है। हम इंसान हैं, रिश्तों के बिना जी ही नहीं सकते, जान ही नहीं रहती है ना। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ का आभास किसी इंसान को हो रहा है जब कहते हैं ना कि किसी और इंसान की गलतियां खुलकर इनके सामने आ रही है ना, तब इनको महसूस हो रहा है और कुछ इनकी लाइफ में भी परिस्थिति बन रही है इनको समझाने के लिए कौन सही है जी, कौन गलत है, समझो आप, है ना। हारमोनी, देखो फिर से आपके चेहरे पर मुस्कान आ रही है, है ना। बहुत हिम्मत रखी, बहुत आइसोलेशन में रहे ना, उसका कहता है ना कि हिसाब किताब हो रहा है, हिसाब किताब हो रहा है आपके साथ। हम्म, आउटसाइडर, बेखौफ होकर जियो गाइस। और आपने इन पर बहुत ज़्यादा अंधविश्वास किया गाइस, और कई बार इन्होंने आपसे झूठ भी बोले, इनकी थोड़ी आदत है झूठ बोलने की, थोड़ा झूठ बोल देते हैं ये, है ना। तो अभी के बारे में मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि देखो ये तो पक्का है ये आपसे आकर माफ़ी मांगेंगे, लेकिन थोड़ा आप सावधानी रखना। आपकी इच्छा, अगर आपको लगता है कि आपको माफ़ करना चाहिए तो डेफिनेटली गाइस एक बार इनको चांस देना चाहिए, ठीक है, लेकिन एक डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए गाइस। और रही बात यह है कि इन्होंने पहले जो भी आपके लिए अच्छा किया ना, उसको भी कभी मत भूलना, है ना। मैं इनके बारे में थोड़ी और इन्फॉर्मेशन लेना चाहूँगी कि ये कौन इंसान है जो आपसे आकर माफ़ी मांगना चाहते हैं। चलो देखते हैं ये कौन इंसान है जो आपसे आकर माफ़ी मांगना चाहते हैं। नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है, ये ब्लैंक है। Number four, F, number six, twenty three, N, ये इनके बारे में भी हो सकते हैं नाम। T, P, Q, U, B, V, number seventeen, I, number twenty seven, seven, seven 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 की एनर्जी आई है गाइस। थोड़े स्पिरिचुअल भी हो सकते हैं ये इंसान जो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, उनके बारे में बता रही हूँ। E, number twenty, I hope दिख रहे हैं नंबर, हम्म, हाँ जी। Number twenty four, number five, number twenty eight, number twenty five, H, number twenty eight, K, S R और ओ, ठीक है ना जी। तो ये कुछ नंबर्स आए हैं और कुछ लेटर्स आए हैं। ये नंबर हो सकता है कि इनके लिए महत्वपूर्ण रख-, रखते हैं या फिर इनकी बर्थ डेट हो सकती है, ठीक है, या फिर ये जो लेटर्स आए हैं ये लेटर्स से इनके नाम की शुरुआत हो सकती है या फिर इनके नाम में ये लेटर्स आते होंगे, है ना। और कुछ डाइस से जानने की कोशिश करते हैं कि ये कौन इंसान है जो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, इनकी पसंद नापसंद के बारे में या इनको किस बात का शौक़ है, इस बारे में भी कुछ जानकारी लेते हैं। ओके, ये जिज्ञासु प्रवृत्ति के बहुत ज़्यादा है। छोटी से छोटी बात की गहन जानकारी इनको लेना बहुत पसंद है या कोई भी चीज़ में ये तर्क काम में लेते हैं, मतलब इमोशंस इनके कंट्रोल में रहते हैं गाइस। तर्क बहुत का, काम में लेते हैं, हर बात की छोटी से छोटी डिटेल लेने की कोशिश करेंगे, ठीक है। या थोड़ी आदत इनकी ऐसी भी हो सकती है कि ये थोड़ा नज़र भी रखते हैं, है ना, तो ये भी हो सकता है। हो सकता है कि इनकी आदत है कि बार बार अपना फ़ोन चेंज करते रहना या थोड़े थोड़े टाइम में ये नया फ़ोन खरीदते हैं, नया मोबाइल खरीदते हैं, मतलब मोबाइल का शौक़ इनको बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। फ़ोन बार बार लेते हैं, ये नया नया फ़ोन लेते हैं, या इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स लेना इनको बहुत पसंद है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक टाइप के काम करने जो है ना इनको बहुत अच्छे से आते हैं, या वो काम करने इनको बहुत पसंद है, ठीक है। बताया ना मैंने कि इन्होंने क्या ना कि मेहनत करना हो सकता है इनको ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी अपनी इच्छा के विपरीत इनको अपनी लाइफ में काफ़ी मेहनत करनी पड़ी है, संघर्ष बहुत करने पड़े हैं। तो इनके हाथ देखने से आपको पता चल जाएगा कि ये कितने ज़्यादा मेहनत किए हुए इंसान है, है ना। तो इनके साथ वो भी है, ठीक। और जैसा बताया ना मैंने कि ये मतलब एक समय में बहुत धार्मिक रहे हैं, लेकिन एक बुरी बात इनकी बहुत बुरी है, सच कह रही हूँ कि बुरी आदत इनकी बहुत बुरी है। इष्ट को बदलते रहते हैं कि अगर इनसे मेरी इच्छा की पूर्ति नहीं हुई तो वो फिर किसी और से प्रे करने लगते हैं या फिर किसी और को ध्याने लगते हैं, है ना। तो ये भगवान भी बदलते रहते हैं कि मतलब ये नहीं है कि किसी एक को इष्ट बनाया तो उनको ही माने, है ना। अगर उनसे इनकी इच्छा की पूर्ति नहीं होती तो ये उनको भी चेंज करते हैं, तो फिर इंसान की क्या बात है गाइस, है ना। तो ये आदत इनकी अच्छी नहीं है गाइस, बदलना, भगवान तक को बदलते हैं कि क्या कह सकते हैं आप। इनको पेड़ पौधों का हो सकता है बहुत शौक है, ठीक है, या फिर ये पेड़ पौधों के पास बहुत बैठते हैं, पानी सींचना इनको पसंद है, कुछ ना कुछ पेड़ पौधों से संबंधित ये कुछ काम करते हैं, या फिर पेड़ पौधों के इर्द गिर्द रहना या गार्डन में घूमना इनको बहुत पसंद हो सकता है। इनके लिप्स हो सकते हैं कि थोड़े बड़े हैं, मोटे हैं, ठीक है, या बोलते बहुत ज़्यादा है, ये भी है, बोलते बहुत ज़्यादा है, ठीक है।
और दूसरा, घूमना इनको बहुत पसंद है गाइस, पैदल चलना, है ना, पैदल वॉक करना इनको बहुत पसंद है। इनके बारे में आपको बहुतों बार साइन दिए गए गाइस, या फिर इनका जो व्यवहार उठकर आपके सामने आया ना, उससे पहले भी कई बार इन थोड़ा-थोड़ा समय-समय पर इनका व्यवहार आपके सामने आया था, बट आप समझ नहीं पाए गाइस कि इनके मन में क्या चल रहा है। आपने ये सोचा कि शायद हो सकता है आज इनका मन ठीक नहीं है, मूड ठीक नहीं है, या वर्क प्लेस पर हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम हो गई होगी, तो आपने उस बात को अदर वे में लेने की कोशिश की, लेकिन इनके मन में क्या चल रहा था ये आपने जाना नहीं, समझा नहीं, है ना। छोटी-छोटी बातों को कभी-कभी ये बहुत बड़ा ले लेता है गाइस, और तब शो नहीं करते कि इनको बुरा लगा है, लेकिन ये कहते हैं ना, सारी बातों को इकट्ठा करके एक समय आने के बाद में ये बताते हैं कि मुझे इस बात का बुरा लगा था उस टाइम। तब आप कहते हो कि मुझे तभी कह देना चाहिए था ना, मैंने तो कोई बात मजाक में कही थी, मेरा इंटेंशन वो नहीं था। बट मतलब कभी-कभी होता है ना कि कोई इंसान मजाक को भी नहीं समझता, ये कभी-कभी सिचुएशन इनके साथ ऐसी हो जाती है। और सच में दिमाग बहुत उलझा रखा है इन्होंने, सच में उलझन बहुत है इनके दिमाग में। इनका नज़रिया अगर ये चेंज कर ले और अपनी संगति को बदल लेना, ठीक है, अच्छे लोगों के बीच में बैठना स्टार्ट कर लेना, तो इनकी लाइफ में काफ़ी हद तक कहते हैं ना बदलाव, अच्छे बदलाव खुद ब खुद भी होने लग जाएंगे। और रही बात कि आपको बता दिया गया है कि ये डेफिनेटली आज नहीं तो कल आकर आपसे माफ़ी मांगेंगे। इनके मन में जो है ना, अ, आपको लेकर क्लियरिटी जो है वो आनी स्टार्ट हो चुकी है। ये बहुत जल्द आपसे आकर माफ़ी मांगेंगे। जब तक आपसे माफ़ी नहीं मांगेंगे ना, तब तक इनके, इनका मन शांत नहीं होगा, ठीक है ना। ठीक है, सेवन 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 की एनर्जी आई है कि या तो सात हफ्तों में या फिर जुलाई तक में ये आपसे आकर माफ़ी मांगेंगे। तो आप अपनी तरफ से इनको समझाने की कोई भी कोशिश मत करना, ठीक है ना जी। अपनी कहते हैं ना, सत्यता का प्रमाण देने की कोई आवश्यकता नहीं। यहाँ पर वक्त आप सही हो ये चीज़ इनके सामने लाकर पेश कर रहा है। हम्म? तो गाइस ये थी आज की रीडिंग। आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।